Hello everyone, welcome to your English class. This is your educator Nikita Singh and आज हम लोग एकदम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग सा चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है, जैसे कि आप लोगों को दिख रहा है, madam rides the bus. ये चैप्टर आज हम करने वाले हैं, इस चैप्टर से आज हम शुरुआत करने वाले हैं, ठीक है। सो I hope सभी बच्चे जो हैं वो एकदम एक्साइटेड होंगे। बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, बहुत ही प्यारी सी स्टोरी है, लिखी गई है वलिया कन्नन के द्वारा, ठीक है। इन्होंने ये स्टोरी लिखी है। बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी इसको पढ़ चुके होंगे और जानते होंगे कि यार बहुत एक प्यारी सी छोटी सी मासूम सी बच्ची की कहानी है। और ये कहानी में हमें देखने को मिलता है कि कैसे she wants to experience the journey, है ना, bus journey. She wants to have the experience of a bus journey. वो देखना चाहती है कि यार बस में ट्रैवल करके मुझे कैसा लगता है। सो इस कहानी में हमें ये सब देखने को मिलेगा और बिना किसी देरी के हम जल्दी से इस कहानी को कर देते हैं शुरू, ठीक है। तो जैसे कि मैं एक बारी पहले भी बता चुकी हूँ, मेरा नाम निकिता है, मैं आप लोगों को english पढ़ाती हूँ। So hi guys, how are you all? I hope you all are doing good, ठीक है। और इस क्लास में आज हम लोग हमारे इस चैप्टर का जो एक पार्ट है वो पूरा कंप्लीटली पढ़ करके साइड कर देंगे, ठीक है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। अब देखो, अगर आप लोगों ने अपनी बुक्स में देखा होगा तो यहाँ पर बुक्स के अंदर अगर आप लोग देख रहे होगे तो इसमें ना स्टार्टिंग में आपको एक चैप्टर के बारे में जिस्ट दे रखा है, आपको बता रखा है कि चैप्टर किस बारे में है। सो देखो, इन this sensitive story, या this is a sensitive story, एक छोटी सी बच्ची की कहानी है and how she actually doesn't have any friend, उसका कोई दोस्त नहीं होता है, अकेली होती है, है ना। और उसको कैसे एक बहुत ही ज़्यादा जब वो बस को देखती रहती है अपने घर से बाहर, तो कैसे उसको अंदर से एक इच्छा डेवलप हो जाती है कि मुझे भी इस बस में ट्रैवल करना है। सो इस पूरी कहानी में ये हमें देखने को मिल रहा है। So this is a sensitive story, एक 8 साल की लड़की की और उसके पहली बस जर्नी की, यानी कि 8 साल की छोटी सी लड़की है हमारी, ठीक है। She is 8 years old. ये याद रखना, ये छोटी छोटी डिटेल्स जो है ना वो आपको पता होनी चाहिए कि एक छोटी सी 8 साल की बच्ची है और उसकी पहली बस का सफ़र जो था, उसकी पहली जो बस जर्नी थी, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। Into the world outside her village is also her induction into the mystery of life and death. और तो और इस बस जर्नी में उसे क्या देखने को मिलता है, इस बस जर्नी में क्या उसके साथ होता है। छोटी सी 8 साल की बच्ची है। 8 साल के बच्चे यूजुअली क्या करते हैं, स्कूल जाते हैं, दोस्तों के साथ खेलते हैं, उनकी दुनिया बहुत छोटी सी होती है, लिमिटेड सी दुनिया होती है। आप भी कभी 8 साल के रहे होगे, मैं भी 8 साल की थी, तो आपने देखा है मम्मी पापा भी हम लोग को 8 साल का जो छोटा बच्चा होता है, इनफैक्ट अभी भी है ना, हम लोग जब बच्चे होते हैं तो हम लोग को मम्मी पापा कोशिश करते हैं कि कोई सारी दुनिया की जितनी भी चीज़ें हैं उनसे बचा करके रखें। और हमारी दुनिया भी इतनी सी होती है कि हम लोग उसी में खेलते कूदते हैं, वहीं पे अपने गली के दोस्तों के साथ खेला कूदा, स्कूल चले गए, स्कूल में वही हमारे कुछ जान पहचान के कुछ फ्रेंड्स होते हैं, क्लासमेट्स होते हैं, उनके साथ मज़े किए, पढ़ाई करी और घर आ गए। इससे ज़्यादा कोई बाहर की दुनिया से हमारा मेल नहीं होता, इससे ज़्यादा बाहर की दुनिया से हमारा कोई लेना देना या इंटरेक्शन नहीं होता है। बट यहाँ पे ये एक ना I would say कि सेंसिटिव स्टोरी के साथ ही साथ एक एडवेंचरस स्टोरी भी है।
हाँ जी, एडवेंचर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि एक छोटे 8 साल के बच्चे की नज़र से अगर आप देखोगे ना तो ये एक एडवेंचर है। वो बच्चा जिसके लिए उसकी दुनिया बहुत छोटी सी है, घर से स्कूल, स्कूल से घर, केवल उतनी सी दुनिया है। वो बच्चा पहली बारी वो बस की जर्नी पर निकल पड़ता है। हमारी जो यहाँ पे छोटी बच्ची है वो बस की जर्नी पे निकल पड़ती है और उस जर्नी के अंदर उसे बहुत कुछ देखने को मिलता है, उसे बाहर की दुनिया का एक एक्सपीरियंस मिलता है और उस जर्नी में वो लाइफ और डेथ के बारे में भी सीखती है। सो एक एडवेंचरस जर्नी होती है, बहुत कुछ उसमें होता है और इसी जर्नी में क्या क्या होगा, कैसी रही जर्नी उस बच्ची की, ये सारी चीज़ें आज हमें स्टोरी में देखने को मिलेगी। She sees the gap between our knowing that there is death and our understanding of it. और इसी के साथ वो जो छोटी सी बच्ची है जो अपनी बस जर्नी में गई है, पहली बस जर्नी, उसकी लाइफ की सबसे पहली बारी वो बस में बैठी और उसने सफ़र किया। उस सफ़र में वो पूरा डेथ के बारे में देखती है, लाइफ उसे पता चलती है, लाइफ क्या है, डेथ क्या है, डेथ होती क्या है और उससे हम क्या समझते हैं। इतने से छोटे से बच्चे को ये सारी चीज़ें समझ में आती हैं केवल सिर्फ और सिर्फ एक बस के सफ़र पे। ठीक है, अब ऐसा क्या होता है, कैसे लाइफ और डेथ के बारे में उसे इतना कुछ पता चल जाता है भाई, ऐसा जो है जर्नी में ऐसा खास क्या है, ये सब हमें इस पूरी स्टोरी के अंदर देखने को मिलेगा। So I hope you all are excited because I am. बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, देखते हैं इसमें क्या होता है। तो शुरू करते हैं हम हमारे इस चैप्टर को। जो जितने भी बच्चे पहली बारी हमारे इस चैनल पर आए हैं, I hope आपको जो है लेक्चर बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि क्लास 10th के लिए जितनी भी लिटरेचर एंड ग्रामर का क्लासेस होने वाली हैं वो इसी चैनल पे आपको पूरा पूरा मिल जाएगा, है ना। हम लोग कर रहे हैं टर्म 2 की तैयारी। सो let's begin, शुरू करते हैं। There was a girl named Valliammai who was called Valli for short. She was 8 years old and very curious about things. Her favorite pastime was standing in the front doorway of her house, watching what was happening in the street outside. यहाँ पर ये लोग क्या बोल रहे हैं कि ये कहानी है एक छोटी सी बच्ची की जिसका नाम है वल्लियम्मई और उसको प्यार से बोलते हैं वली। ठीक है, क्या बोलते हैं उसको प्यार से? उसको प्यार से वली बोलते हैं। छोटी बच्ची है वली, उसका नाम है, 8 साल की वो है, ठीक है, 8 इयर्स ओल्ड, वो 8 साल की बच्ची है। अब यहाँ पर ना दिखा रहे हैं हमें कि वो जो बच्ची है वो ना चीज़ों को लेकर के she is very curious. एक साधारण बच्चे की तरह नहीं है कि अच्छा ऐसा है तो है, वो हर चीज़ में ना वो बहुत चीज़ों को जानने के लिए उत्सुक रहती है कि ये क्या है, ऐसे क्यों है, <coughs> सॉरी <coughs> ऐसे क्यों है, ऐसे क्यों नहीं है। उसे ना बहुत चीज़ों को, नई नई चीज़ों के बारे में जानना बड़ा अच्छा लगता है, ठीक है। सो उस बच्ची की एक कहानी है और उस बच्ची का जो सबसे ज़्यादा फेवरेट पास टाइम है, यानी कि उसे अपने खाली टाइम में जो करना पसंद है, उसका खाली टाइम में करने वाला जो टास्क है, उसका फेवरेट काम जो है वो है अपने घर के मेन फ्रंट डोर पे खड़े होकर के देखना कि बाहर क्या हो रहा है। यहाँ पे ना हमें एक चीज़ समझ में आती है कि छोटे बच्चे होते हैं ना, वो हमेशा ना ऐसी बड़े लोगों की दुनिया को देख करके, बाहर की दुनिया को देख करके वो एकदम ऐसे हो जाते हैं, ऊ वाओ, तो उनको वो चीज़ें बहुत एक्साइटिंग लगती है। और वैसे ही हमारी वल्ली है, 8 साल की बच्ची, जिसको ना मतलब चीज़ों को लेकर के जानना बड़ा अच्छा लगता है कि ऐसा है, ऐसा क्यों है, वो बहुत एक्साइटेड हो जाती है छोटी छोटी चीज़ों को लेकर के, उसको जानना बहुत पसंद होता है छोटी छोटी चीज़ों को, ठीक है। अब क्या होता है, अब उस बच्चे का सबसे ज़्यादा पसंदीदा काम जो होता है ना खाली टाइम में, वो होता है कि अपने गेट पे, अपने घर के फ्रंट गेट पे खड़े होकर के वो बाहर की दुनिया को देखती रहती है। और वो देखती रहती है वहाँ क्या हो रहा है, कौन कहाँ जा रहा है, कौन कहाँ से आ रहा है, सड़क पे क्या चल रहा है, उसको वो देख करके बड़ा अच्छा लगता है। उसे ऐसा लगता है कि मतलब वो दूसरी दुनिया में आ गई है, क्योंकि छोटे से बच्चे की दुनिया तो बहुत लिमिटेड होती है, मम्मी पापा हैं, अपने ही दोस्त हैं, बाहर की दुनिया उसको बहुत एक्साइटिंग लगती है और वही उसे करना अपने खाली टाइम में बहुत पसंद होता है कि उसी बाहर की दुनिया को वो खड़े होकर के देखती रहती है। अब आगे क्या होता है, there were no playmates of her own age on her street. अब हमारी वल्ली के साथ एक प्रॉब्लम होती है उस बेचारी बच्ची की कि वो छोटी बच्ची 8 साल की है और जहां पे उसका घर है वहां पे उसकी उम्र का कोई भी बच्चा नहीं है, तो यानी कि उसके पास दोस्त ही नहीं होते। अब सबसे ज़्यादा सैड बात तो यही है, क्योंकि एक छोटे बच्चे के लिए एक्साइटिंग क्या होता है, एक्साइटिंग यही होता है कि स्कूल जाना है, दोस्तों से मिलना है, और वहाँ पे तो पढ़ाई वढ़ाई होएगी पर दोस्तों से मिलने की बड़ी खुशी होती है। और घर पर भी अगर कोई बच्चा साथ में होता है ना खेलने के लिए तो टाइम बहुत अच्छे से कट जाता है। बट हमारी वल्ली के साथ क्या था कि वो 8 साल की बच्ची के घर में आसपास के एरिया में कोई बच्चा नहीं था उसके साथ खेलने के लिए, ठीक है, वो अकेली थी तो वो दूसरे बच्चों के साथ खेल नहीं पाती थी और वो खाली टाइम में उसे नहीं समझ में आता था क्या करे, तो वो खड़े होकर के फिर ना बाहर रोड पे क्या हलचल हो रही है, क्या चल रहा है, वो ये सब देखना उसे अच्छा लगता था, ठीक है। And this was about all she had to do, और यही काम जो था ना उसके पास करने को था, क्योंकि खेलने के लिए भी कोई नहीं है, कितनी पढ़ाई करे यार बच्चा, पढ़ पढ़ के भी तो बोर हो जाएगा, कभी तो अपने लिए टाइम निकालेगा, और जब टाइम निकाले तो उसमें जब उसके साथ कोई खेलने के लिए नहीं होता था तो उसके पास यही काम बचता था करने के लिए, ठीक है। But for Valli, standing at the front door was every bit as enjoyable as any of the elaborate games other children played. पर वल्ली ने ना अपनी इसी छोटी सी दुनिया में अपनी खुशी ढूंढ ली थी। उसको कोई प्रॉब्लम नहीं थी कि अरे चलो मेरे बराबर के अगर यहाँ पे बच्चे नहीं हैं, अगर मैं उनके साथ नहीं खेल पा रही हूँ, तो वो बच्ची अपने आप में खुश रहती थी, उसको किसी की ज़रूरत नहीं थी, उसने ना अपनी खुशी ढूंढ ली थी। वो खड़े होकर के गेट पर अपने घर के बाहर की दुनिया को देखती रहती थी और उसमें इतना ज़्यादा खुश हो जाती थी कि उसको ना फिर कोई गेम, कोई और जो बच्चे गेम खेल रहे हैं उसमें कोई उसको इंटरेस्ट नहीं आता था। जितना बाकी बच्चे कोई दूसरा गेम खेल करके खुश होते ना, उतनी ही खुशी वल्ली को गेट पे खड़े होकर के बाहर की दुनिया देखने से मिल जाती थी। मतलब अपनी ही छोटी सी दुनिया में वो बहुत खुश थी, इतना सा काम करके उसे बड़ा अच्छा लगता था, वो उतनी मतलब मजे आते थे उसको जितना किसी बच्चे को गेम खेल करके आ रहे होंगे।
Watching the street gave her many new unusual experiences. अब सड़क देख करके ना उसे बहुत अलग अलग चीज़ें, देखो जाहिर सी बात है वो अगर अपने गेट पे खड़े होकर के बाहर की दुनिया, मतलब बाहर की दुनिया से मतलब है कि उसके घर के बाहर जो स्ट्रीट है उस पर क्या हो रहा है, लोग क्या कर रहे हैं, वो चीज़ जो है ना रोज़ उसे कुछ ना कुछ नया देखने को मिलता था। हो सकता है आज जो है कोई आंटी घर के बाहर सड़क के बाहर खड़े होकर के लड़ने लग गई और वहाँ खड़े होकर के देख रही है, ठीक है। हो सकता है कि कोई कुछ खरीदने आया है, किसी के साथ कुछ हो गया, कोई साइकिल से जा रहा है गिर गया, कभी कुछ हुआ कभी कुछ हुआ, तो उसके लिए ना बड़ा ही अलग एक्सपीरियंस था और रोज़ उसे कुछ नया देखने को मिलता था, तो उसके लिए वो बहुत एक्साइटिंग चीज़ थी। उसका सबसे दिन का एक्साइटिंग पार्ट यही था जब वो वहाँ पर खड़े होकर के बाहर की दुनिया को देखती थी और अलग अलग एक्सपीरियंस उसे मिलता था कि आज ये हुआ, आज ये हुआ, आज बाहर मैंने देखा कुछ लोग ऐसे लड़ाई कर रहे थे, कुछ लोग आपस में दोस्त बैठ करके चाय पी रहे थे, ऐसे ऐसे चीज़ें चल रही थी। तो this made Valli very happy. ठीक है, इतना सभी को समझ में आ गया है, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ तक। चलो आगे बढ़ते हैं। The most fascinating thing of all was the bus that traveled between her village and the nearest town. अब सबसे ज़्यादा उस पूरा टाइम जिस टाइम पे वो खड़े होकर के वली अपने घर से बाहर सड़क को देखती रहती थी, उसमें बहुत चीज़ें होती रहती थी। कभी कोई आंटी गुजर रही हैं, वो किसी से बात कर रही हैं, तो कभी कोई अंकल वहाँ पर आए हैं, तो कभी कोई बच्चा जा रहा है, तो ये चीज़ें ना बदलती रहती थी। आज कोई आंटी दिखी तो कल वो नहीं दिखी, आज कोई बच्चा वहाँ पे खेल रहा था तो कल वो नहीं खेलता दिखा, कल कोई और था। सो वहाँ पे ना उसके लिए ये, अब यहाँ पर समझना कि उसके लिए ये चीज़ तो बहुत एक्साइटिंग थी कि उसको डेली कुछ नया देखने को मिलता था, डेली का जो एक्सपीरियंस था वो अलग होता था, तो वो देख करके बड़ी खुश होती थी, ठीक है। लेकिन एक चीज़ थी जो उसको अल्ट्रा लेवल की एक्साइटमेंट देती थी, एक चीज़ थी जो उसको बहुत ज़्यादा खुश कर देती थी, और वो चीज़ उसे रोज़ दिखती थी। वो क्या थी? वो बस। एक बस उसे रोज़ दिखती थी जो आती थी, वहाँ पर रुकती थी और वहाँ से उठ करके उसके गांव के पास में एक शहर था वहाँ तक जाती थी। तो वो बस उसे रोज़ वहाँ पर आती नजर आती थी कि आज कोई आंटी है, हो सकता है उन आंटी ने सब्जी वाले से लड़ाई कर ली, ठीक है, कोई अंकल है वो वहाँ पे खड़े होकर के अपने बच्चों के साथ कुछ खेल रहे हैं, कुछ बच्चे हैं वो आपस में कुछ खेल रहे हैं। तो वली जब खड़े होकर के वो देखती थी आज कुछ हुआ, आज अगले दिन सड़क पर कुछ हुआ, पर एक चीज़ जो थी जो कॉन्टिन्यूसली उसे कॉन्स्टेंटली वहां पर देखने को मिलती थी वो थी बस की जर्नी, कि एक बस है जो डेली इस समय पर आती है, फिर यहाँ से वो चली जाती है, है ना, फिर उसके बाद दोबारा इस समय पर आती है, उसमें से लोग उतरते हैं, फिर नए लोग चढ़ते हैं, चली जाती है। तो उसको वो बस रोज दिखती थी और उसे वो बड़ी क्यूरियोसिटी थी, उसे जानने का बड़ा शौक था कि इस बस में क्या है भाई, ये बस कहाँ जाती है, क्या होता है बस में, लोगों को बैठ करके कौन से रास्ते से जाती है, क्या क्या देखने को मिलता होगा। ये बहुत ही उसे एक्साइटिंग लगता था और उसे बस देख करके बड़ी खुशी होती थी। सो ये उसके दिन का सबसे एक्साइटिंग पार्ट हुआ करता था। It pass through her street each hour. अब क्या होता था कि वो जो बस थी ना, वो वल्ली के घर के जो सामने की सड़क थी वहां से हर घंटे में गुजरती थी, यानी कि हर एक घंटे के अंदर वो बस आती थी और जाती थी, आती थी और जाती थी। तो यानी कि वो बस जो है वल्ली को हर घंटे में नजर आ जाया करती थी अपने घर के पास।
Once going to the town and once coming back. तो एक घंटे के अंदर क्या होता था, वो बस है एक घंटे के अंदर यहाँ से शहर गई, और कौन सा शहर, वो शहर जो वल्ली के गांव के पास में था। वल्ली के गांव के पास का जो शहर था, वो बस वहां से उठ करके शहर जाती थी और एक घंटे के अंदर फिर वापस आ जाया करती थी। फिर उसके एक घंटे बाद दोबारा जाती थी और वापस आ जाती थी। तो जितने चक्कर वो बस काटती थी ना उस गांव से बाजू के शहर में, उतनी बारी वल्ली को दिखता था। और वल्ली को बहुत ही अंदर से क्या आता थी, उत्सुकता कि यार ये बस कहाँ जा रही है, कैसी होगी वो जगह, इसकी जर्नी कैसी होगी, क्या नज़ारे देखने को मिलते होंगे। वो चीज़ उसको ना बहुत ज़्यादा क्या कर दिया करती थी, वो चीज़ उसको बहुत ज़्यादा एक्साइटेड कर दिया करती थी और उसके अंदर की क्यूरियोसिटी को ना और ज़्यादा बढ़ा देती थी कि यार मुझे भी, मतलब उस बच्चे का मन करता था कि मुझे भी जानना है कि क्या है और लोग यहाँ से जाते हैं तो वो जर्नी क्या है, कौन सा रास्ता है, क्या क्या देखने को मिलता है। तो उस बच्चे के दिमाग में वो सारी चीज़ें आने लग गई, ठीक है। The sight of the bus filled each time with a new seat of passengers was a source of unending joy for Valli. अब जो वल्ली है वो जो उस बस को देखती थी कि वो बस हर घंटे में आ रही है और उस हर बारी जितनी बार बस चक्कर लगाती है हर बारी उसमें नए लोग बैठे होते हैं, कभी बच्चे बैठे हैं तो कभी कोई बूढ़ा इंसान बैठा है तो कभी कोई लेडी है तो कभी कोई आदमी है। वो देख करके ना वल्ली को जो खुशी मिलती थी उसे कोई खुशी नहीं, इससे ज़्यादा मतलब कहीं उसे खुशी ही नहीं मिलती थी। तो आप सोच रहे हो कि वो छोटी सी बच्ची 8 साल की, जो जिसके आसपास घर के आसपास कोई उसकी उम्र का बच्चा ही नहीं है उसके साथ खेलने के लिए, तो उसने कभी कंप्लेन नहीं करी। उसने अपने अपने ही ना, मतलब होता नहीं बच्चे कैसे होते हैं, उनको अगर कुछ नहीं मिलता तो वो अपने में ही कुछ ना कुछ बना लेते हैं, अपने आप में ही बिजी हो जाते हैं, है ना। कि अगर उनके पास नहीं है कोई नया फ्रेंड खेलने के लिए तो वो अपने आप से ही कुछ ना कुछ खेलने लग जाते हैं, अपनी दुनिया में मगन हो जाते हैं। ऐसी छोटी सी दुनिया वल्ली ने बना ली थी। उसके पास नहीं थे फ्रेंड्स तो उसने उसको ना बाहर की दुनिया देखकर अच्छा लगता था, तो वो अपने घर के बाहर खड़े होकर के बाहर सड़क पे क्या हो रहा है देखती रहती थी। अब सड़क पर जो एक चीज़ हमेशा होती थी वो था बस का आना जाना, और बस का आना जाना उसे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता था। और सबसे खास बात ये लगती थी बस की कि वो हर घंटे में आती थी, आती थी और एक घंटे बाद यहाँ से उसके गांव से उठ करके बाजू वाले शहर चली जाती थी। और जितनी बारी बस चक्कर लगाती थी उतनी बारी बस के अंदर नए नए लोग बैठे होते थे। ये चीज़ वल्ली को बहुत ही अच्छी लगती थी और ये देख करके वल्ली को जो खुशी मिलती थी उसका तो कोई भाई ठिकाना ही नहीं था। ये उसके लिए क्या था, सोर्स ऑफ अनएंडिंग जॉय, यानी कि खुशी का ठिकाना नहीं रहता था उसको। जब वो देखती थी ना उस बस को कि बस में नए नए कुछ लोग आए हैं अब जा रहे हैं, तो उसे अलग ही खुशी मिलती थी। ठीक है, क्लियर है सभी को इतना? डन, किसी को कोई प्रॉब्लम? ओके, चलो आगे बढ़ जाते हैं फिर हम। Day after day she watched the bus. अब दिन बर दिन बदलते चले गए, ठीक है, और वो बस को रोज खड़े होकर के वहां देखती रही। आज के दिन, कल का दिन, दिन गुजरते चले गए और वल्ली जो है ना रोज बस को देखती थी। तो क्या हुआ, a tiny wish crept into her head and grew there.
जितने जितने दिन गुजरते चले गए, वल्ली के दिमाग में ना एक इच्छा आने लग गई, और वो टाइम के साथ, दिन के गुजरने के साथ वो इच्छा जो है बहुत ही स्ट्रांग होती चली गई। वो इच्छा क्या थी? She wanted to ride on that bus even if just once. वो इच्छा क्या थी? जितने दिन गुजरते चले गए, वल्ली देखती रही कि एक बस आती है, उसमें नए नए कुछ लोग होते हैं, वो उतर जाते हैं, नए लोग चढ़ते हैं, वो कहीं जाते हैं। तो वो जब वो प्रोसेस देखती थी ना कि हर एक घंटे में बस आ रही है फिर जा रही है, वो देख देख के दिन पर दिन गुजरते चले गए। उसके मन में एक ख्याल आया कि मुझे भी इस बस में ट्रैवल करना है। अब जितना टाइम होता गया ये ख्याल उसका और भी ज़्यादा स्ट्रांग होता गया, होता गया, होता गया, और वल्ली को बहुत ज़्यादा ना अब इच्छा होने लग गई कि केवल एक बार ही सही, पर एक बार ही मुझे इस बस में बैठना ज़रूर है, मुझे देखना ज़रूर है, मुझे एक्सपीरियंस करना है कि कैसा होता है बस में ट्रैवल करना, क्या देखने को मिलता है, कौन सा वो रास्ता है, कौन सा वो पूरा का पूरा नज़ारा है, कौन से रास्ते से जाते हैं, क्या क्या होता है, उसे सब कुछ देखना था, चाहे ज़िंदगी में एक बार ही क्यों ना सही। मतलब यहाँ लिखा है ना कि इवन if just once, कि एक बार ही ये मौका मिले पर उसे बस का सफ़र करना ज़रूर था। ये उसके मन में एक ना ख्याल आ चुका था और बहुत स्ट्रांग हो चुका था टाइम के साथ साथ, ठीक है। This wish became stronger and stronger. अब ये इच्छा उसके मन में और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग होती चली गई जैसे जैसे दिन चलते चले गए, ठीक है। Until it was an overwhelming desire, और ये तब तक बढ़ती चली गई, बढ़ती चली गई, बढ़ती, जितनी दिन वो देखती रही ना बस आती है जाती है आती जाती है, उसके अंदर से ये जो इच्छा थी ना कि मुझे बस में ट्रैवल करना है, ये इतनी ज़्यादा स्ट्रांग होती चली गई चली गई चली गई कि फिर ना उसको सोते जागते केवल यही ख्याल आता था, फिर उसके दिमाग में कुछ नहीं चलता था। फिर होता है ना कि हमारी लाइफ में एक एम बन जाता है कि यार एक बार ही बस का मतलब सफर करना है, कुछ हो पर मुझे एक बार ही सही पर मुझे बस में जरूर जाना है, मुझे देखना है कि क्या होता है। ऐसी इच्छा उसके मन में आ चुकी थी। Valli would stare wistfully at the people who got on or off the bus when it stopped at the street corner. क्या होता था, वल्ली जो है ना वो खड़े होकर के जब लोगों को देखती थी बाहर, तो जब बस आती थी और उसमें से लोग चढ़ जाते थे और पुराने लोग उतर जाते थे, तो वो उसको इतना ध्यान से और पूरा इतनी इच्छा के साथ देखती थी ना, इतने इंटरेस्ट के साथ देखती थी कि बस आ गई है ना। जैसे बस का हॉर्न सुनाई देता तो होता नहीं बच्चा भाग करके बाहर जा रहा है और वो देख रहा है अच्छा बस आ गई, बस में से कुछ लोग उतर रहे हैं, नए लोग चढ़ रहे हैं, बस चली गई है ना। फिर उसके बाद दोबारा से अगर सुनने में आया बस आ गई तो वो भाग करके जाती थी और देखती थी बस आ गई, बस आ गई। तो वो ना इच्छा उसके ना उसमें ही पता चल जाती थी, उसके इस तरीके में पता चल जाती थी कि she was so excited कि एक बारी तो मुझे तो ट्रैवल करना ही करना है, कि वो लोगों को भी इतनी इच्छा के साथ देखती थी ना कि वाओ लोग ट्रैवल कर रहे हैं, वो कोई जा रहा है तो कोई बस में से उतर रहा है, उसके लिए सब कुछ बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग था, ठीक है।
Their faces would kindle in her longings, dreams and hopes. If one of her friends happened to ride the bus and tried to describe the sights of the town to her, Valli would be too jealous to listen and would shout in English, "Proud, proud." Neither she nor her friends really understood the meaning of the word, but they used it often as a slang expression of disapproval. अब वो बोल रहे कि क्या होता था, मतलब वली के लिए ना वो एक सपने जैसा बन चुका था कि यार मैं एक बार ही करूं पर मुझे करना ज़रूर है कि मुझे बस में बैठ करके एक बार ही घूमना ज़रूर है, ठीक है, और मुझे देखना है बस कहाँ जाती है और उसका क्या मतलब वो जर्नी कैसी है। अब उसको ये उसका जो अंदर की इच्छा इतनी स्ट्रांग हो चुकी थी ना कि उसके आसपास के जितने भी दोस्त थे वो अगर उनमें से कोई एक बच्चा अपने मम्मी पापा के साथ या कभी बस में से घूम करके आ गया और अगर वो कभी वल्ली को बता दे कि भाई मैं बस में बैठ करके गया और तुम्हें पता है रास्ते में क्या हुआ, मैंने ये देखा ये देखा, तो वल्ली को इतना ज़्यादा बुरा लगता था, वो इतनी जेलस हो जाती थी कि वो सुनती भी नहीं थी, वो चिल्लाने लग जाती थी english में प्राउड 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 करके। अब ना तो वल्ली को पता था कि इसका मतलब क्या होता है, ना उसके दोस्तों को पता था कि इस शब्द का मतलब क्या होता है। बस वो लोग मिल करके ये शब्द तब इस्तेमाल करते थे जब उन्हें किसी चीज़ को लेकर के डिसअप्रूवल दिखाना होता था कि हम तुम्हारे साथ सहमत नहीं है, है ना, डिसअग्रीमेंट दिखाना होता था कि मैं अग्री नहीं करता इस चीज़ से, तो तब ये वर्ड को यूज़ करते थे। ना तो वल्ली को पता ना उसके फ्रेंड्स को पता है कि इसका मतलब क्या होता है। सो आप देख रहे हो कि इस बच्चे के अंदर कितनी ज़्यादा इच्छा जाग चुकी है कि भाई मुझे ट्रैवल करना, और अगर कोई और फ्रेंड ट्रैवल करके आ गया तो उसको सुनना भी अच्छा नहीं लगता था कि मुझे मत बताओ कि तुम घूम करके आए हो, है ना, क्योंकि मैं तो घूम नहीं पा रही हूँ, तुम घूम करके आ गए हो, तो मुझे मत बताओ तुमने क्या देखा, ठीक है, शो ऑफ करने की जरूरत नहीं है। उसका थोड़ा सा वैसा वाला फील था कि अब मेरे को मत बताओ, शो ऑफ मत करो, तुम घूम करके आ गए हो। उसे जलन होती थी इस बात से कि मैं जाना चाहती हूँ, मैं जा नहीं पा रही हूँ और ये मेरा दोस्त घूम करके आया है और अब मुझे बता रहा है, मुझे नहीं सुनना। तो ऐसे कान बंद करके चिल्लाती थी प्राउड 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 प्राउड, जिसका मतलब भी नहीं जानती थी वो, ठीक है। Over many days and months, Valli listened carefully to conversations between her neighbor and people who regularly used the bus, and she also asked a few discreet questions here and there. अब क्या होता था कि दिन पर दिन गुजरते चले गए, ऐसे करते करते महीना हो गया। वो क्या करती थी, अब जितने भी बस में से उतर करके कुछ लोग होते थे ना, पैसेंजर्स वगैरह, वो बस से उतरते थे, तो उसके आस पड़ोस में कुछ लोग बातें बातें करते थे जो लोग ऑलरेडी बस में ट्रैवल कर चुके हैं। जाहिर सी बात है वो तो बच्ची है, बाकी लोगों के लिए तो नॉर्मल है, बस में ट्रैवल करना कौन सी बड़ी चीज़ है, ये तो एक बच्चे के लिए एक्साइटिंग है जिसने आज तक कभी देखा नहीं है, बाकी लोगों के लिए तो नॉर्मल बात है। तो वो ना बड़े ध्यान से सुनती थी जब बस में से उतरने वाले लोग किसी से बात करते थे या उसके आस पड़ोस में कोई इंसान बस के बारे में बात कर रहा होता था, तो बहुत ध्यान से उनकी बातें सुनती थी कि क्या बात कर रहे हैं। और कभी कभार ना वो इधर उधर के कुछ क्वेश्चंस भी पूछ लिया करती थी बस के बारे में, ठीक है। This way she picked up various small details, और इसी तरीके से ना उसने बस के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता कर ली, जैसे कि अभी हम आगे देखेंगे, ठीक है। The town was 6 miles from her village, जैसे कि जो शहर है वो 6 मील दूर है गांव से। तो उसे ये सारी बातें कैसे पता चली? जब उसे देखने, वो मतलब वो समझ रहे हो आप बच्चे की क्यूरियोसिटी देख रहे हो कि उसको इतना ज़्यादा पसंद था, उसको इतना ज़्यादा वो चीज़ अच्छी लगती थी कि उसे नहीं समझ में आता था कि यार क्या करूँ, मतलब मैं कैसे जाऊँ। तो वो ना लोगों की बातों को चुपचाप खड़े होकर के सुनती रहती थी। कोई इंसान बस में से घूम कर आया है, वो किसी को कुछ बता रहा है, या दो लोग आपस में उसके पड़ोसी बात कर रहे हैं बस के बारे में, तो चुपचाप ऐसे सुनती रहती थी कि अच्छा क्या बात कर रहे हैं, अच्छा अच्छा अच्छा। और कभी कभार एक आधा क्वेश्चन पूछ लिया करती थी। तो ऐसे ना करते करते उसे कुछ चीज़ें पता चली, और उनमें से क्या पता चला उसे, एक तो ये चीज़ पता चली कि गांव से शहर कितना दूर है। गांव से शहर 6 मील दूर है, 6 माइल्स। और तो और the fare was 30 पैसे वन वे। और उसे ये पता चला कि एक तरफ का रास्ते का जो कीमत है, है ना, जो टिकट है वो कितने की है, 30 पैसे की, 30 पैसे वन वे, यानी कि सिर्फ एक तरफ जाने जाने का 30 पैसे की टिकट का जो है दाम है, which is almost nothing at all, जो कि कुछ भी नहीं है। She heard one well-dressed man say, but to Valli, who scarcely saw that much money from one month to the next, it seemed a fortune. अब ये क्या है, अब उसने ना ये सारी बातें कहाँ से उठाई, ये सारी बातें उसे पता चली है किससे, ये सारी बातें उसे पता चली हैं अपने लोगों से जो आसपास उसके बात करते रहते थे, पड़ोसी वगैरह या कोई पैसेंजर जो उतर गया, उनकी बातों को ध्यान से सुन सुनकर उसे पता चला कि गांव से शहर 6 मील दूर है और जो किराया है बस का एक तरफ का वो है 30 पैसे। अब एक दिन एक इंसान उसको बोल रहा था कि यार 30 पैसे तो कुछ भी नहीं है, ये तो बहुत ही छोटी रकम है बस में ट्रैवल करने के लिए। लेकिन वल्ली के लिए तो ये बहुत बड़ी रकम है, क्योंकि उस बच्ची के लिए ये पैसा तो ऐसा है कि उसे महीने में कभी एक बार देखने को मिलता था। जाहिर सी बात है, हम छोटे होते हैं तो बड़े लोग बोलते हैं 10 रुपये 10 रुपये तो कुछ भी नहीं है, लेकिन एक छोटे बच्चे के लिए, उसके लिए तो 10 रुपये बहुत सारी चीज़ है भाई, वो तो बोलेगा ये तो बहुत सारे पैसे हैं। तो यही वल्ली के लिए हो रहा था कि 30 पैसे किसी बड़े इंसान के लिए तो कुछ भी नहीं है, वो कह रहा है कि यार 30 पैसे की टिकट है बताओ एक तरफ की, तो बहुत सस्ता है, बट वल्ली के लिए बहुत बड़ी रकम थी भाई। उसके लिए तो ये मतलब ये मान लो कि उसके लिए तो ये ऐसे था कि पूरे महीने अगर वो इकट्ठा करेगी और बहुत मेहनत करेगी तब जा करके ये 30 पैसे वो इकट्ठे कर पाएगी। The trip to the town took 45 minutes. और तो और उसे क्या पता चला, इसे एक और इंफॉर्मेशन वल्ली को पता चली लोगों की बातें सुनकर कि जो 6 मील का रास्ता है ना, गांव से, विलेज से लेकर के जो टाउन तक रास्ता कितना बड़ा है, कितना लंबा है, 6 माइल्स का, ठीक है, और कितना टाइम लगता है, 45 मिनट्स लगते हैं। और एक तरफ की टिकट का किराया कितना है, 30 पैसे। ये तीन चीजें उसे पता चलती है लोगों की बातों को सुन सुनकर, जो लोग बस में ट्रैवल कर चुके हैं। सो ये सारी बातें, सारी इंफॉर्मेशन वो इकट्ठी कर लेती है, ठीक है। और फिर क्या होता है कि on reaching town if she stayed in her seat and paid another 30 paise, she could return home on the same bus. This meant that she could take the 1 o'clock afternoon bus, reach the town at 1:45 and be back home by about 2:45. So उसको ना ये सारी चीजें देख देख कर क्या हो जाता है, उसको ना ये सारी चीजें देख देख कर पूरा का पूरा आइडिया लग जाता है कि अच्छा अगर कभी मैं चुपचाप, अब देख रहे हो उस बच्चे के दिमाग में ना बस को देख देख के बस में सफ़र करने का इतना ज़्यादा ऐसे कीड़ा घुस गया दिमाग में कि मुझे करना ही करना है। उसे इतनी अच्छी लगने लगी है वो चीज़ कि वो प्लान करने लग जाती है कि उसे सारी चीज़ें तो पता चल गई है, पैसे कितने लगेंगे पता है, टाइम कितना लगेगा पता है, सब कुछ पता चल चुका है। तो वो प्लान करने लग जाती है कि मैं ना किसी दिन चुपचाप चले जाऊंगी और मैं घूम करके आऊँगी, पर मुझे घूमना ज़रूर है, चाहे एक ही बार जाऊँ। तो वो सब क्या प्लान करती है, वो सोचती है कि अगर मैं शहर पहुँच गई है ना, और अगर मैं वहाँ पर अपनी सीट पर बैठी रही और मैंने और 30 पैसे दे दिए, यानी कि गाँव से शहर जाने के 30 पैसे लगेंगे, ठीक है। और वो सोचती कि वहाँ जाकर के मैं सीट पे बैठे रहूंगी, इसी बस में, जिस बस में जाऊंगी उसी बस में से वापस आ जाऊंगी, सीट पे बैठे रहूंगी और टिकट के 30 पैसे और दे दूंगी, है ना, तो मैं वापस आ जाऊंगी उसी सेम बस के अंदर, मुझे बस भी नहीं बदलनी पड़ेगी, मैं सेम बस में बैठे बैठे वापस भी आ जाऊंगी, ठीक है। तो उसने सोचा कि इसका मतलब अगर मैं 1 बजे निकलती हूँ आफ्टरनून बस, है ना, अगर मैं 1 बजे की दोपहर की बस ले लेती हूँ तो मैं गांव से शहर पहुंच जाऊंगी 1:45 पे और वापस आ जाऊंगी 2:45 तक। तो उसने पूरा दिमाग लगा लिया कि मतलब घूमना, बच्चे के अंदर की आप इच्छा देख रहे हो इतनी ज्यादा स्ट्रांग है कि उसे करना है तो उसे करना है। She was so determined कि उसने पूरा प्लान कर लिया कि अगर मतलब 30 पैसे लगेंगे तो 30 पैसे यहाँ से जाने के, बस भी नहीं बदलनी पड़ेगी, सेम बस में बैठे बैठे थोड़े से पैसे और दूंगी, 30 पैसे, उसी सेम सीट पे बैठे बैठे वापस आ जाऊंगी। 1 बजे निकलूंगी तो 45 मिनट लगेंगे, 1:45 तक पहुंच जाऊंगी, 1:45 तक वहां पहुंच जाऊंगी। 15 मिनट अगर बस वहां पे खड़ी रही तो 2 बजे बस चलेगी, तो मैं 2:45 तक वापस आ जाऊंगी। उसने सारा हिसाब किताब लगा लिया था। और on and on went her thoughts as she calculated and recalculated, planned and replanned. और ये सब कुछ उसके दिमाग में चलता रहा। ये सारा वो जो प्लान कर रही थी कि अच्छा ऐसे करूंगी, 2 बजे निकलूंगी तो इतने बजे आ जाऊंगी, इतने पैसे लगेंगे, तो ये सब इसका दिमाग की खुराफात चलती रही वल्ली की। और वो कैलकुलेट हिसाब लगाती रही, प्लानिंग करती रही कि कैसे करें, लेकिन एक बारी बस में ज़रूर ट्रैवल करना है। तो ये सब उसके दिमाग में उपज, उसकी दिमाग की सारी खुराफात चल रही थी, सब कुछ प्लानिंग कैलकुलेशन चल रहा था, ठीक है। चलो सो अब इसके बाद हम आ जाते हैं क्विज पर और कर लेते हैं आपका नॉलेज टेस्ट कि आप लोगों को इस चैप्टर में अभी तक जो मैंने पढ़ाया कितना अच्छे से समझ में आया। सो गाइस क्विज का टाइम आ चुका है, अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा एंड ऑल the best, अच्छे से क्वेश्चन को रीड करके आंसर करना। सो क्वेश्चन नंबर 1 ये रहा, what was Valli's favourite pastime? Valli का सबसे अच्छा पास टाइम क्या था, मतलब उसे सबसे ज्यादा करना क्या पसंद था, ठीक है। Standing in the front door of her house watching what was happening in the street outside, घर के बाहर खड़े होकर के, घर के मेन गेट पे खड़े होकर के देखना कि बाहर क्या हो रहा है। दोस्तों के साथ खेलना पसंद था या किताबें पढ़ना पसंद था? बताओ जल्दी से। उसका सबसे अच्छा, मतलब उसे खाली टाइम में कौन सा काम सबसे ज्यादा करना पसंद था?
ठीक है, बहुत ईजी है ये, पहले ही पढ़ा था सबसे, मतलब पहले पैराग्राफ में ही दे रखा है। चलो second question, what was a source of unending joy for Valli? Valli के लिए वो होता नहीं है कि उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता था, किस चीज को देख करके वो इतनी ज्यादा खुश हो जाती थी? Standing in the front door and watching the streets, के भाई गेट के, अपने घर के मेन गेट पे खड़े होकर के सड़क को देखने का जो खुशी मिलती थी वो बहुत ज्यादा अच्छी थी या बहुत ही ज्यादा थी, या फिर खाना खाने से या पेंटिंग करने से, किस चीज से उसे बहुत ज्यादा खुशी मिलती थी? ओके ठीक है, चलो सो हम एक बार क्या करते हैं, आंसर्स भी डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो उसका सबसे ज्यादा जो फेवरेट उसका काम था करने का खाली टाइम में, वो था कि घर के फ्रंट डोर पे खड़े होकर के बाहर की सड़क को देखना कि वहां क्या चल रहा है, और उसकी ना मतलब खुशी का ठिकाना नहीं रहता था जब वो ये काम करती थी। तो उसके लिए unending source of joy भी यही था कि बाहर खड़े होकर के सड़क को देखना। सो यहाँ तक कि आज हम लोगों ने पढ़ लिया है पूरा का पूरा जो हमारा पार्ट 1 था, यहाँ पे आता है इसका क्या, दी एंड। ठीक है, सो जितना मैंने पढ़ाया उसको आप लोग बहुत अच्छे से रिवाइज कर लेना एक बार। I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में भी आया होगा। ठीक है, और इसके बाद मैं आपसे मिलूंगी इसके पार्ट 2 के साथ अगली वीडियो में। ठीक है, जहां पर हम इसके आगे की कहानी पढ़ने वाले हैं। सो कम प्रिपेयर्ड। तो मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much.